उत्रप्रदेश लाल गंज तहसिल के सिधोना शेतर के चाकीडे ग्राम सभागे खुज्रा काउमिक कैलाश नाथ यादो पुत्र कुमार यादो के घर अग्यात कारणों से भीशर आग लग जाने से ग्रहस्ति का सारा सामान जलकर राखो गया अग्यात कारणों ने उनके आवासी अम्रंथी में आग लग गई आग लग गई जब तक लोग कुछ समझ पाते आग ने विक्राल रुपधार कर लिया लोगोद्वारा आग पर काबू पाय जाने तक मंडईवा के चेड पूरे तरह से जलकर राखो चुकी थी जिसमें रखार दस कुंटल चावल एक कुंटल सरसो पाच चार पाई बिस्तरकप्रा साइकल तथा जमीन जयादात के कागस आधिजल कर राखो गई अगनिकांड में एक गाय और एक बच्चिया भी जुलस गई है जिसमें बच्चिया के मौत हो गई है सुचना पाकर महनाज पोर्थाना के उपेरक्षक ऐसें जादो लेखपास संजे कुमार से इंग मौके पर पहुंचकर आवश्यक जानकारी प्राप्त किये इस मौके पर भारी संख्या में ग्रामेड आग बुझाने के लिए मश्रक्कत करते जो देखे गें ग्रामेड सुनील यादो ने बताया कि आग बहुत भयावत ही तथा प्रित का सब कुछ नश्ट हो गया अरे किन कारणों से आग लगी थी आप थे यहां पर साहिता करते हम देखें आपको अपने तोबा निकल गया है यहां के ने कुछ बचा नहीं है सब कुछ बचा नहीं है काफी नुकसान हुआ है बहुत जाड़ा नुकसान हुआ है कुछ बचा नहीं है सब कुछ खतम हो गया इनका आप ग्रामीड है कौन से ग्राम सबाया है यह अच्छा है गाउंच खुज रहा है कैसे आग लगी थी आपना नाम बताईए आप कैसे आग लगी है बताईए किनका आपका घर था कैसे जला बताईए तो यहां पर अच्छा लेकिन मंड़ी ही थी हम लोग गहां चलेगा डाहां ग्रेओं काशने और कैसे लगी है कितना कितना नुपसान हुआ होगा आपका कुछ नहीं बचा है उसने के लिए खाट भी नह आपकर लगी है लगी है लगी है तो बहाँ बताए आपकर लगी है लगी है